धन्यवाद दीदी। पहले एक बार धाद के लिए तालियां बजा लीजिए, अपने आप के लिए तालियां बजा लीजिए। इस मातृभूमि में, इस देवभूमि में असंख्य आए, असंख्य गए। कुछ लोग ऐसे उत्पन्न होते हैं जो अपनी धरा के मूल को समझ पाते हैं, जो अपने धरा की वास्तविकता से जुड़ना चाहते हैं, या किन्हीं कारणों से दूर हो गए तो उसमें वापस लौटना चाहते हैं। मुझे ये लगा कि धाद वो संस्था है जो अपनी धरा पर, अपने मूल पर वापस लौट कर काम करना चाह रही है, इसलिए मेरा जुड़ाव धाद संस्था से हुआ। दूसरा, उद्यान का जो विषय आप लोगों ने उठाया आज के इस कल्यो फ़ूड फेस्टिवल में, वो था मेरा धाद से कैसे संपर्क हुआ, कैसे मैं धाद के लोगों से जुड़ा, कैसे मेरा आत्मीय संबंध बना। इस राज्य को हम लोग जब भी तुलनात्मक रूप में देखते हैं तो हम लोग या तो उदाहरण देते हैं कि हम लोग इसको हिमाचल की तर्ज पर विकसित करेंगे या हम इसको सिक्किम की तर्ज पर विकसित करेंगे, हिमाचल की तरह उद्यानों को बनाएंगे, जम्मू एंड कश्मीर की तरह अखरोट के बागान पैदा करेंगे। लेकिन अपनी, क्योंकि आप तो सब पुरानी, इसमें मैक्सिमम पुरानी पीढ़ी के लोग हैं, मुझसे दो जनरेशन पीछे के लोग हैं, जो ये जानते हैं उत्तराखंड कभी हिमाचल से कई गुना आगे हुआ करता था। जो ये जानते हैं कि जम्मू एंड कश्मीर ने हमसे फलों का, पेड़ों का, पौधों का ज्ञान अर्जित किया है, जो ये जानते हैं हमारे मूल में वो सब कुछ था जो हमें आर्थिक रूप से मजबूत करता था। लेकिन क्या कारण वे राज्य हमसे समृद्धि के हर वो गुण सीख के आगे चले गए। उन्होंने अपना फल उत्पादन भी प्रारंभ कर लिया, उन्होंने अपना खाद्य उत्पादन प्रारंभ कर लिया, उन्होंने अपना एक विजनरी डॉक्यूमेंट बना लिया और हम लोगों को मजबूर कर दिया कि हम लोग उनके पद चिन्हों पर चलें। हम लोगों को मजबूर कर दिया कि हम अपनी विरासतों को कागजों के पन्नों में खोजें। किसी बच्चे की जवान पर अपनी विरासत नहीं होगी आज के दिन। हमें अपने बच्चे को अपनी विरासत कागज के उन पन्नों से समझानी पड़ेगी। लेकिन इन राज्यों में आप चले जाएंगे तो वो बच्चा जन्म के समय बोलेगा मैं तो ये खाता हूं।
और उसको तुम यहाँ आके अगर अपने यहाँ का भट्ट की चुड़कानी खिला दोगे ना, वो कहेगा काली सब्जी, छी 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 छी, मैं नहीं खान, ये काला पता नहीं क्या खिलाते हो वहाँ ले जाके। वो अपने यहाँ आते हैं उत्तराखंड घूमने, अपने वहाँ से दाल लेके आते हैं, अपने वहाँ से उनके अलग से जो डिश होती है बना के, क्योंकि उनके बच्चे खाते ही नहीं है, बचपन से जानते हैं हमारी वो डिश है। हमारे लोग उनको डोसा दिखना चाहिए, दक्षिण भारत की डिश होनी चाहिए, वो सबसे पहले टूट पड़ेंगे उसके ऊपर। अगर उन्हें दिख गया ये भट्ट की चुड़कानी है, उन्हें पता है ये पहाड़ से आई है, अरे भट्ट की चुड़कानी हमने खाई थी कभी, थाली में क्या चाहिए, डोसा। कि मतलब इस परंपरा को हमने इस कदर विकसित कर दिया कि आज हमें उसकी खोज करनी पड़ रही है, आज हमें लोगों को अपने मूल की ओर वापस लाना पड़ रहा है। तेरह दिन का मेरा आमरण अनशन केवल उद्यान विभाग को बचाने के लिए चला। उस दौरान कुछ नाम तो मुझे याद भी हो गए हैं, यूएस रावत जी धाद संस्था के ही हैं, गणेश चंद उनियाल जी धाद संस्था से हैं, तन्मय ममगाई जी धाद संस्था से हैं, एन लोकेश नवानी जी, ये चार लोग लगातार मेरे उस आमरण अनशन के दौरान आप सब की ओर से थे। चार लोग नहीं थे, पूरी धाद संस्था मेरे साथ उस आंदोलन में थी। मैंने तेरह दिन के आमरण अनशन के बाद सरकार ने जाँच के आदेश दिए तो चौदह दिन, चौदहवें दिन आमरण अनशन खत्म हुआ। उसके बाद विचार आया कि नहीं, ये अनशनों से नहीं होने वाला है, फिर मूल पर जाना पड़ेगा। जिस पेड़ की जड़ काट दी जाएगी उस पेड़ पर टहनियाँ और फल आने की यदि हम उम्मीद करें तो यह उम्मीद करना बेकार है। हमें अपने जड़ों को फिर देखना होगा। मैं वापस लौटा इस बार के फलों को देखने के लिए। मैंने चार जिलों का भ्रमण किया अपने आंदोलन के तुरंत बाद जाके, चमोली, उत्तरकाशी, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़। इन जिलों में बहुतायत माल्टा उत्पादन किया जा रहा है। क्योंकि विषय माल्टा है, मैं धीरे धीरे आपको इसकी ओर ले आऊँगा। माल्टे का उत्पादन इन जिलों में इस वक्त बहुत ज्यादा है। चमोली जिसमें नंबर वन पर है, उत्तरकाशी, पिथौरागढ़, अल्मोड़ा, इसी क्रम में सारे पहाड़ी जिले, तीन या चार तराई जिलों को यदि छोड़ दिया जाए, सब में माल्टे का उत्पादन है। माल्टे का मूल मुझे लगता है हमें समझना चाहिए। उत्तराखंड से बाहर जाओगे या हो सकता है देश से बाहर, क्योंकि आप तो कई ऐसे लोग हैं, विद्वान जन हैं, विदु, विदुषियाँ हैं जो बाहर भी जाती हैं, अन्य देशों में भी जाती हैं। माल्टा कहोगे तो दक्षिण यूरोपीय भारत विश्व का एक देश है माल्टा, जिसकी राजधानी है वोल्टा। तो तुमको उसके बारे में डिस्कस तो कर देंगे, उसके बारे में बता देंगे, लेकिन जैसे ही तुम माल्टा बोलोगे तो वो माल्टा इन नौ जिलों के अलावा दसवां जिला नहीं होगा जो इस माल्टे के बारे में आपको बताएगा।
जबकि ये माल्टा पहाड़ी फलों का राजा है। यह माल्टा पहाड़ी फलों का राजा इसलिए है, वैसे आम को फलों का राजा कहते हैं, वही याद रखिएगा, लेकिन पहाड़ी फलों का राजा माल्टा इसलिए है क्योंकि उसमें भी उतने ही औषधीय गुण हैं जितने औषधीय गुण आम में पाए जाते हैं। आम की टहनी, आम के पत्ते और आम सब प्रयोग में लाया जाता है। माल्टे की टहनी, माल्टे के पत्ते, माल्टा सब कुछ प्रयोग में लाया जाता है। जिस प्रकार आम एक निश्चित समय अवधि में होता है, उसी प्रकार माल्टा भी एक निश्चित समयावधि में होता है। वो समयावधि है दिसंबर जनवरी। ह्वेनसांग और ह्वेनसांग जैसे लोग जब भारत भ्रमण पर निकले थे, जब उन्होंने पर्वतीय राज्यों का भ्रमण किया, तो उनके थैलों में माल्टे के दाना हुआ, माल्टे का दाना हुआ करता था चीन का। तो चीन से ये इसकी उत्पत्ति उत्तराखंड या हिमाचल नहीं है, इसकी उत्पत्ति का स्रोत है चीन। जब ये लोग हिमालयी राज्यों की ओर, क्योंकि इन्होंने तो भारत भ्रमण, ये विश्व भ्रमण का एक संकल्प लेके खोज कर रहे थे ये लोग तब नए नए शहरों की, नए देशों की, तो ये लोग अपने शहर से इस दाने को लेके निकले थे। जब इन लोगों ने ये इतनी ज्यादा मात्रा में, क्योंकि नाविक होते थे, इनके पास बहुत ज्यादा लोग होते थे, साथ में लेके निकलते थे, तो पहाड़ी जिलों में जब उत्तराखंड, हिमाचल जैसे पर्वतीय राज्यों में ये लोग आए, यहाँ पर इन्होंने इसके बीज को जो है कहीं छोड़ा, उसने अंकुरण इतना अच्छा लिया कि चीन से अधिक उत्पादन उसका उत्तराखंड में हुआ, उससे भी अच्छा उत्पादन हिमाचल में हुआ, ऐसे ही अन्य पर्वतीय राज्यों में हुआ। इसका प्राकृतिक मूल वहीं से है। लेकिन हम लोगों ने इसको इतना अपनाया कि हमारे वहां के मैक्सिमम बगीचे, अधिकतम बगीचे, आप अपने पूर्वजों से, अपने पुराने लोगों से अपने गांव घरों में पूछना, माल्टे के, नींबू के, जिसको आप गलगल का रूप दे दिया, नींबू के हुआ करते थे, और कागजी नींबू। मेरे ख्याल से गलगल शब्द भी उसके लिए प्रयोग नहीं होना चाहिए। गलगल कहते ही हम अपनी उसकी वैल्यू घटा देते हैं। गलगल एक अलग फल है, गलगल के बारे में आपको फिर बताएंगे। माल्टा हमारे राज्य में, यदि हमारे राज्य के लोग इसको बताना चाहें लोगों को, इसमें एंटीऑक्सीडेंट इतनी भरपूर मात्रा में पाया जाता है जिससे किसी भी प्रकार के, किसी भी प्रकार की जो रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है एक मनुष्य के अंदर किसी बीमारी से लड़ने की, वो अपने आप उत्पन्न हो जाती है। यदि आप इन तीन सीजनों में माल्टा खाना शुरू कर देंगे, आपके शरीर में कभी विटामिन सी की कमी उत्पन्न नहीं होगी। आप किसी डॉक्टर के पास, आज के डॉक्टर सलाह देते हैं या नहीं देते मुझे नहीं पता, जब ये प्रचुर मात्रा में हुआ करता था, जिसको स्टोन की दिक्कत रहती थी उसको डॉक्टर सलाह दिया करते थे कि माल्टे का जूस आप जरूर लीजिएगा।
जिन लोगों को डिहाइड्रेशन की अधिकतर शिकायत हो जाती थी, जिन बच्चियों को, जिन बच्चों को कभी धूप में गिरने का, कभी आ, वो मिचली आने का या डिहाइड्रेशन की शिकायत हो गई, उन लोगों को डॉक्टरों की एक स्पेशल होती थी कि तुम्हारे यहाँ माल्टा होता है? उनका हाँ होता है, तो अपने बच्चे को माल्टे का जूस पिलाना। माल्टे के जूस से डिहाइड्रेशन जैसी समस्या से निजात मिल जाती थी। इतना सब कुछ होने के बाद कार्बोहाइड्रेट की इसमें मात्रा जो है प्रचुर, जो है एक प्रचुरता जिसे कहते हैं हम, कार्बोहाइड्रेट की प्रचुरता इसमें पाई जाती है। प्रोटीन, कैल्शियम, इन चीजों से निपुण हमारा माल्टा। और इसके दूसरे गुण मैं आपको बताऊं, जो लोग आजकल आप देखते होंगे फेशियल करने के लिए स्क्रब लाते हैं, लोग स्क्रब करते हैं, रगड़ने के लिए लाते हैं खूब ढाई ढाई सौ, तीन तीन सौ, सात सात सौ रुपए का। मैं वो कहां से बनता है? माल्टे का छिलका सुखाइए, उसका पाउडर बनाइए, अपने किसी भी फेस वॉश में रख के उसको स्क्रब कीजिए, वो आपका as a face wash scrubber बनेगा। पुराने लोग ये सब किया करते थे, उन छिलकों को सुखाते थे, पीसते थे, उसका पेस्ट लगा के लगाते थे, मेकअप हुआ करता था उससे। उसका छिलका भी इतना महत्वपूर्ण है। इसकी गुणवत्ता को सीखने के लिए आज भी जो लोग I think KVK में आप जाएंगे, अब कुछ ही इन्होंने संसाधन संपन्न राज्य को संसाधन सीमित राज्य बना दिया है, तो आज भी माल्टे के दानों से ऑयल निकाला जाता है, तेल निकाला जाता है, जो जॉइंट्स के पेन में काम आता है, दर्द में काम आता है। माल्टे की उपयोगिता को इन लोगों ने स्वतः समाप्त कर दिया। मैं कंडारी खोल गांव गया था चमोली जिले के गैरसैंण में, हमारी राजधानी गैरसैंण, जिसको कि हम राजधानी भी कहते हैं, किसी के कागजों में हो या ना हो, हमारे दिल में राजधानी गैरसैंण है। कुछ राज्य आंदोलनकारी भी होंगे जिन्होंने इस राज्य की लड़ाई लड़ी होगी, वो दिल से मानते होंगे कि हमने ये राज्य इसीलिए बनाया था क्योंकि हम इसकी राजधानी गैरसैंण चाहते थे। मैंने वहां जाके भ्रमण किया कंडारी खोल गांव में। अभी कंडारी खोल गांव में 300 कुंटल माल्टा पड़ा है। मैं एक एक घर पे गया, 50-50 कुंटल एक आदमी के पास माल्टा है कंडारी खोल में। मैंने कहा भाई साहब ये इतना सारा माल्टा, आप लोग तो उत्पादक और अच्छे लोग हैं। बोला साहब हमारी तो मजबूरी है, करें क्या हम लोग। मैंने कहा क्या हुआ बताओ। तो साहब कोई खरीदारी नहीं है, कोई लेता ही नहीं है। उन्होंने कहा क्यों? उन्होंने कहा अगर हम किसी ठेकेदार को देते हैं वो हमसे कहता है 3 रुपए 4 रुपए किलो दे दो, और देहरादून में आप उसका रेट पता कीजिए, आपको 60 रुपए 80 रुपए किलो उसका रेट मिलेगा।
धाद संस्था के साथ मेरा जुड़ने का इन्होंने, जब मैंने धाद का मैंने इस प्रोग्राम को बिल्कुल सपोर्ट नहीं किया, क्योंकि मुझे पता है संस्थाएं कार्यक्रम करती हैं और मैं झूठ भी नहीं बोलता हूं। मैंने देखा कि धाद ने ग्राम मजकोट से, ब्लॉक कलजी खाल से पहाड़ी माल्टा तीस रुपए और पहाड़ी नारंगी साठ रुपए लिया। मैं इस खुशी से यहां पहुंच गया। मेरा एकमात्र निष्कर्ष ये था कि भाई जो मेरा उत्पादन करता है, जिसने उसको अपने बच्चे की तरह पाला, उसको इस योग्य बनाया कि वो कुंतलों में फल दे रहा है, साल भर उसको देखता है, तब कहीं जाके उसमें फल आते हैं, उसको बंदर से भी बचाता है, दस प्रकार के उसकी उसकी सेवा करता है, उसको हम लोग कहते हैं छह रुपए किलो ले ले, सात रुपए किलो ले ले, आठ रुपए किलो ले ले। और जो बीच के मीडिएटर हैं, चंद जिन्हें कहते हैं हम लोग, उनको हम उसमें चालीस रुपए किलो, पचास रुपए किलो, साठ रुपए किलो देने को तैयार है। इस तंत्र से, इस तंत्र से लड़ने के लिए और इस तंत्र की आवाज बनने के लिए जो धाद संस्था ने काम किया, मेरे ख्याल से बीस तीस रुपए किलो। अब आप तुलना कीजिए, मैं आपको बताता हूं सरकार का एमएसपी। इस बार सरकार ने माल्टे का एमएसपी तय किया, न्यूनतम समर्थन मूल्य आठ रुपए किलो। अब आप बताइए कौन किसान अगली बार माल्टे के पेड़ लगाएगा? जिस माल्टे का न्यूनतम समर्थन मूल्य आठ रुपए घोषित कर दिया गया हो, उस माल्टे के प्रति मैं दोबारा से रुझान कैसे लाऊं उन किसानों का? भला हो धाद सजी संस्थाओं का जो तीस रुपए किलो, साठ रुपए किलो पे ले रही हैं। कम से कम उस ब्लॉक के लोग तो सोचेंगे कि अगली बार फिर धाद की संस्था आएगी, हमसे ले जाएगी, हम तो उनके लिए लगा रहे हैं, हम सरकार के लिए नहीं लगा रहे। मेरा ऐसे प्रबुद्धजनों से, ऐसे वर्ग से निवेदन है, ऐसे कल्यो फ़ूड फेस्टिवल केवल देहरादून में न होकर, तेरह जिले हैं, बारह महीने हैं, तेरह जिले हैं, बारह महीने हैं, बारह महीने में बारह जिलों में तो हो ही जाए। और इनके सीजनल फलों पे आप अगर दाम दे सकते हैं, सामंजस्य स्थापित हम लोगों को करना होगा। राज्य बचाने की जिम्मेदारियां केवल सरकारों की नहीं होती हैं, राज्यों को विचारों से बचाया जा सकता है। आपने बोला कि हमारे विचार में आया कल्यो फ़ूड फेस्टिवल, मैं और आप कोई नहीं रहेगा, आपका ये विचार कल्यो फ़ूड फेस्टिवल आजीवन लोगों के दिमाग में रहेगा। विचार जिंदा रहते हैं, संस्कार जिंदा रहते हैं और संकल्प जिंदा रहते हैं। इन संकल्पों को लेकर कि क्या हमें करना है, क्यों हमारा पहाड़ी आज, पहले तो हम पहाड़ी कहने शर्मा शर्माते थे, आज हम पहाड़ी कहने में गर्व महसूस करते हैं। ये एक नया चलन आया है, मैं तो कह रहा हूं, और ये चलन आने में भी बहुत लंबा समय लगा कि आज पहाड़ी अपने को पहाड़ी कह रहा है। उनियाल जी से यही मेरी रास्ते में बात हो रही थी, खुद ही बता रहे थे। हम लोग यदि धरातल पे जाएं, जिस माल्टे को मैंने बोला आपको ये पहाड़ी इसको हम लोग पहाड़ी फलों का राजा कहते हैं। हर मंच से मांग उठे कि जिस प्रकार हम अन्य प्रश्नोत्तरियों में फल, फूल, खाद्य इत्यादि को ऐड करवाते हैं, उसी प्रकार माल्टे को भी राजकीय दर्जा दिलाया जाए कि इसको राजकीय रूप में भी घोषित किया जाए कि यह पहाड़ी फलों का राजा है। जिस दिन लोगों को यह पता चल जाएगा कि उत्तराखंड के पहाड़ी फलों का राजा माल्टा है, फिर कोई राज्य नहीं भूलेगा। हर राज्य की मजबूरी उसको पढ़ना होता है, क्योंकि जब बच्चे अध्ययन करते हैं, अध्ययन में सारे विषय होते हैं, हर राज्य होता है, उसकी सांस्कृतिक, उसके खान पान, उसकी लोक संस्कृति, वो अपने आप एक जगह आके जुड़ जाती है। उसे पढ़ना, उसके बारे में जानना हर व्यक्ति की ज़िम्मेदारी हो जाती है। तो ये मांग हमारी ओर से उठनी चाहिए। दूसरा, जो मैं एमएसपी की बात कर रहा था, न्यूनतम समर्थन मूल्य, हम, हमसे जस्ट पहले यहाँ पर एक बैठक आयोजित हुई, मैंने उसमें कई सारे विषय रखे। अधिकतम समर्थन मूल्य क्यों घोषित नहीं किया जाता है? न्यूनतम समर्थन मूल्य क्यों घोषित करें? न्यूनतम उस किसान की इच्छा वो किसी को कितना ही भी दे, मेरा रिश्तेदार है वो मुझे फ्री में भी दे दे, चलेगा ना। अधिकतम समर्थन मूल्य बताओ ना उसको आप कितना रुपया दिला सकते हो। मैं 25 रुपए किलो गवर्नमेंट इनिशिएटिव ले ले कि हम कम से कम 25 रुपए किलो उससे खरीद सकते हैं। हजारों मैट्रिक टन माल्टा सड़ जाएगा, मैं आपको बताऊँ, एक महीने के अंदर अंदर में गिर जाएगा। कोई उसको कोई देखने वाला नहीं है। उन लोगों ने मंडियों में आठ मंडियाँ इंतजार कर रही हैं कि इनका फल सड़े तो ये हमारे चरणों में गिरे। मैं आपको ये भी बता दूँ, मंडियाँ उनके ऊपर नजरें गिराए बैठी हुई हैं कि जैसे ही इस काश्तकार को लगेगा, माल्टे का एक समय होता है, जनवरी 20 के बाद वो गिरना शुरू कर देता है खुद से, उसकी पल्प इतनी पक जाती है, उसका छिलका इतना पक जाता है कि वो अपने पेड़ को छोड़ने लग जाता है। किसान के लिए वो पीड़ा क्या होगी कि उसका उत्पाद, जो उसका उत्पादन है जिसको उसने इतने समय से किया है, अब वो धरती पर गिरने की कगार पर आ गया, लेकिन उसको उसका खरीदार नहीं मिला। उसकी मजबूरी वही लोग बन जाते हैं, फिर वही चंद व्यापारी, वही मंडियाँ, जहाँ वो कहता है ले जा यार, जिस भाव से ले जाता है, ठेका देता है फिर वो उनका। हजारों मैट्रिक टन माल्टा हमारा। इसके लिए गुरुजी की हमारे बीच में कर्नल साहब है, कह रहे थे कि क्रिटिसिज्म के साथ साथ सुझाव होना चाहिए, सुझाव जरूरी है। हमारे पास राज्य के अंदर तेरह जिलों में तेरह फ़ूड प्रोसेसिंग यूनिट गवर्नमेंट बनाए। मेरा रिक्वेस्ट है उन लोगों से, यदि प्रोसेसिंग यूनिट होगी, वहीं पर जूस बनाने के लोगों को, महिला समूहों को ला के उनसे कहें आप इसका जूस बनाइए माल्टे का। आप इनसे कहें कि उस माल्टे का जो है अन्य जो भी आपके पास उसकी चीजें होती है उसको बनाइए, पल्प इकट्ठा कर लीजिए, पल्प को लेके स्टोर कर लीजिए।
दुर्भाग्य का विषय यह है, तेरह जिलों में एक भी जिले में फल संरक्षण का कोल्ड स्टोरेज नहीं है। यदि एक भी डिस्ट्रिक्ट में राज्य के पास कोल्ड स्टोर की व्यवस्था होती तो आप फल को लेते, वहां एक जगह स्टोर करते, जब उसकी मार्केट में वैल्यू बढ़ती तब आप उसको लॉन्च कर देते, अपने आप आपको रेट मिल जाता। लेकिन इन्होंने कोल्ड स्टोरेज की व्यवस्था ही नहीं की हुई है। दूसरा, अब आप देखो कीवी तीस रुपए का दाना मिल रहा है, बीस रुपए का दाना मिल रहा है, उसका कारण और कुछ नहीं है, पचास रुपए दाना मिल रहा है। कोई भी जो रेट होता है सर, वो होता है प्रोडक्शन डिमांड के आधार पर तय होता है। जिस जिस क्षेत्र में किसी चीज का प्रोडक्शन होगा वहां डिमांड ऑब्वियसली कम हो जाएगी। जिस गांव में सभी लोग माल्टा उगा रहे हैं, जिस ब्लॉक में सभी लोग माल्टा उगा रहे हैं, उस मार्केट में तो उसकी डिमांड होनी नहीं है, वहां उसकी डिमांड ऑलरेडी कम हो जाती है। जब डिमांड कम हो जाती है तो उसका रेट कम हो जाता है, उसकी वैल्यू कम हो जाती है। वहां पे लोग उसका वास्तविक रूप में पैसा नहीं देंगे आपको। यदि आप उन पर जिम्मेदारी छोड़ देंगे तो आप गलत कर रहे हो। आपको उसका वैल्यू मिलेगा हल्द्वानी जैसे शहरों में, देहरादून जैसे शहरों में, काशीपुर जैसे शहरों में। उसके लिए व्यवस्था करनी पड़ेगी कि उस स्थिति तक पहुंचाया जाए कि आप उसको एक महीने स्टोर करवा दें। जब मार्केट में डिमांड बढ़ जाए, जनवरी के बाद, जनवरी बीस के बाद फरवरी में लोग कहते हैं यार माल्ट मिल जाए कतू बोला जी, माल्टा मिल जाता तो कितना अच्छा होता। चार दाने नींबू के लिए तरस जाते हैं, चार दाने माल्टे के लिए उस वक्त तरस जाते हैं। क्या है, प्रोडक्शन खत्म हो गया। प्रोडक्शन खत्म होने के बाद डिमांड बढ़ गई। जैसे ही डिमांड बढ़ी तो आपका रेट इंक्रीज कर जाएगा। उसके लिए आपकी जरूरत है स्टोरेज की व्यवस्था। हमारे राज्य के अंदर किसी भी फल उत्पादन के सही तरीके से स्टोरेज की व्यवस्था न होना उसका एक बहुत बड़ा जो है कारण है। अगर हमें ये स्टोरेज की व्यवस्था कहीं पर मिल जाए, जो स्टोर करके चीजों को रख दे और जब मार्केट में उसकी डिमांड बढ़ती है तब मार्केट में उतार दिया जाए, तो उस काश्तकार को उसकी वैल्यू अवश्य मिलेगी। धाद संस्था का इसलिए भी धन्यवाद कि आपने माल्टा को लिया और इसके बाद माल्टा को लगाने का सीजन आप सब लोग जानते हैं, जब बरसात का मौसम आता है तो हमारे यहाँ एक अच्छे, अच्छी मात्रा में माल्टा, कागजी नींबू और नींबू लगता है। आज परिस्थितियां इतनी दूभर है पहाड़ी जिलों की, बंदरों के आतंक को आप आए दिन सुनते होंगे। कोई आपसे नहीं कहता होगा, आपका रिश्तेदार गांव में रह रहा है वो जरूर बताता होगा, यो बार मेल दस डो लगे रही दुए डवा पाला माल्टे नहीं छोड़ गए, दो पे भी माल्टे नहीं छोड़ गया, मैंने दस पेड़ लगाए थे, नहीं छोड़ गया। उसके बाद भी वो हमको इतनी मात्रा में उपलब्ध करा के दे रहा है, हम लोग उसको कुछ नहीं दे रहे, हम उसको उसकी उत्पादन क्षमता का मूल्य प्रदान करने में सक्षम राज्य नहीं है।
माल्टे पे आप लोग कहेंगे कि माल्टे का टॉपिक बदल दिया, माल्टे की ओर, उद्यान की ओर बढ़ते हैं, क्योंकि आप तो सौभाग्यशाली लोग हैं। मैं उद्यान बचाओ यात्रा ग्रुप से संयोजक भी हूँ। हमने एक संकल्प भी लिया है कि इस राज्य में दोबारा से उद्यान को स्थापित किया जाए। 1953 में सबको बताना चाहूंगा, ये सबके दिमाग में रहना चाहिए। उन्नीस सौ तिरपन में हम लोग उत्तर प्रदेश थे, हम लोग उत्तराखंड नहीं थे। जब उत्तर प्रदेश थे, हमारे मुख्यमंत्री पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी हुआ करते थे। गोविंद बल्लभ पंत जी पहाड़ी जिले से आते थे और पूरे उत्तर प्रदेश पर राज्य कर रहे थे। एक राजा थे इतने बड़े प्रदेश के, जो भारत का सबसे बड़ा राज्य था। उनको चिंता थी अपने उन पहाड़ी जिलों की। उन्होंने बोला, कैसे मेरा मेरा पहाड़ी अंचल कैसे, इसको उत्तर का आंचल कहते थे तब, इस छोटे से जिसमें नौ जिले दस जिले आते थे, इसको उत्तर का आंचल कहते थे। कैसे इसका भला हो सकता है, कुछ बताइए इसके बारे में। ज्योग्राफिकल सर्वे कराई गई इन नौ दस जिलों की, बाहर से साइंटिस्ट बुलाए गए 1953 में, स्टडी कराई गई क्या हो सकता है, मेरा पहाड़ कैसे बनेगा। मैं तो मैं तो लखनऊ में बैठ जाऊंगा, राजधानी लखनऊ हुआ करती थी, ये तो शहरी तराई लोग हैं, ये तो ये तो डेवलप कर ही जाएंगे, मेरा क्या होगा, मेरे पहाड़ का क्या होगा। एकमात्र संसाधन मिला जो ज्योग्राफिकल सर्वे में पाया गया कि यह पर्वतीय राज्य है, यहाँ पूरी जो जलवायु है वो हिमालयी तर, हिमालयी राज्यों की तलहटी पर पाई जाने वाली है, जिसमें इसके विकसित या इसको समृद्ध करने का कोई भी एक माध्यम है तो वो केवल और केवल उद्यान विभाग है। मीन्स उद्यान में फल उत्पादन कैटेगरी भी हमारे पास होनी चाहिए, सब्जी उत्पादन, मौन उत्पादन, बकरी उत्पादन, ये छोटे छोटे लघु उद्योग का जो है ये केंद्र बन सकता है और यहाँ के लोग आर्थिक रूप से सशक्त हो सकते हैं। हुए, क्यों नहीं हुए? हिमाचल प्रदेश के लोग जो केवल और केवल हॉर्टिकल्चर पर डिपेंडेंट हैं, उनकी पर एनम इनकम, हर साल की इनकम, मैं 19 दिन रह के रिसर्च करके आया हूं, 15 लाख से 25 लाख रुपया है। वो केवल और केवल खेती किसानी करते हैं, शर्मिंदा नहीं होते हैं वो अपनी खेती किसानी और उद्यानिकी को लेकर। उनकी पावर ऑफ इकोनॉमी जो है वो हॉर्टिकल्चर है। वो गर्व करते हैं कि हम लोग उद्यानिकी से जुड़े हुए लोग हैं। और आपने शायद हिमाचल के विगत अखबार पढ़े होंगे तो आपने देखा होगा सत्ता परिवर्तन करने वाले वही बागवान थे, उन बागवानों की नाराजगी थी। ये ये सत्ता परिवर्तन को मैं नहीं कह रहा हूं, मैं ये बता रहा हूं उनकी अवेयरनेस कितनी ज्यादा थी। उन्हें ये पता है उनके मेरिट्स, उनके डिमेरिट्स पे सरकारें काम कर रही हैं या नहीं कर रही हैं।
ये काम पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी ने करवाया। सर्वे हुई तो इन नौ जिलों के लिए, पहाड़ी नौ या दस जिलों के लिए उन्होंने उन्होंने कहा, ज़मीन आवंटित करो, ज़मीन दीजिए। उस समय राजे रजवाड़े घरानों से लोग बहुत ज़्यादा थे, उनके पास ज़मीनें बहुत ज़्यादा थी तो ज़मीनें दान हुई हर ज़िले में। हर ज़िले में आप अपने अपने ज़िले में पता करवाइएगा, ग्यारह से लेके नौ राजकीय उद्यान हर ज़िले में है आज। टोटल 144 राजकीय उद्यानों का डोनेशन हुआ, दान किया गया कि हमारे यहाँ बनाओ, हमारे यहाँ बनाओ। लोगों ने जमीनें दान की, एकड़ों में दान की, कई हज़ार एकड़ पूरे उत्तराखंड के अंदर ज़मीन दान हो गई। सबसे ज़्यादा ज़मीन अल्मोड़ा ज़िले के चौबटिया में हुई, जो एशिया का नंबर एक एप्पल गार्डन बना कभी। 216 एकड़ की ज़मीन वहाँ दान की गई और वहाँ पर सबसे बड़ा जो है विभाग पूरे उत्तर प्रदेश का, मैं उत्तराखंड की बात ही नहीं कर रहा हूँ, पूरे उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा विभाग उद्यान एवं खाद्य प्रसंस्करण विभाग स्थापित करके रख दिया गया, जिसके ढाई हज़ार कर्मचारी, जिसमें एक क्लास से लेके नीचे तक, माली तक के लोग, ढाई हज़ार कर्मचारी वहाँ फ़ील्ड पे काम करते थे। उन्होंने उनको केवल एक काम सौंपा गया था, उन नौ पहाड़ी जिलों में उद्यान को और औद्यानिकी को बढ़ावा देने का, उसको आगे ले जाने का। सौभाग्य भी हुआ, उस व्यक्ति के विजन का सौभाग्य ये हुआ कि चौबटिया का सेब एशिया का नंबर एक सेब बना। चौबटिया का गार्डन भारत ही नहीं पूरे एशिया का नंबर एक गार्डन बना। उत्तराखंड के उद्यान में ऐसी क्या चीज़ है जानने के लिए हिमाचल, जम्मू कश्मीर, सिक्किम, मेघालय नहीं बल्कि ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड के लोगों ने यहाँ आके सर्वे किया। सर्वे के रिकॉर्ड जब मैंने देखे मैं आश्चर्यचकित रह गया। तत्कालीन सभी राष्ट्रपति जितने हैं बड़े बड़े राजकीय उद्यानों में जाके अपने लेख लिख के गए हुए हैं कि काश इसी तरीके से इन राज्य की औद्यानिकी में काम किया जाएगा तो इस राज्य को किसी के आगे हाथ फैलाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ये लोग धरातलीय रूप से बहुत मज़बूत और सशक्त हैं, क्योंकि इनके पास एक ऐसी भूमि है जो अन्न की जगह सोना उत्पादित करके देती है। लेकिन दुर्भाग्य हुआ मेरे राज्य का, संघर्ष किया, आंदोलनकारियों ने राज्य बनाया, उस राज्य के मूल पे जिन्होंने काम करना चाहिए था उन्होंने उसको ढहा दिया। किस कदर ढाया मैं आपको बताता हूँ। जरमोला तो आपके नजदीक में ही है, देहरादून में ही है जरमोला राजकीय उद्यान, इसी देहरादून उत्तरकाशी के बीच में या कहीं पर जरमोला राजकीय उद्यान आप लोग हो आइएगा, किसी दिन घूमने जरूर जाइएगा कि क्या ये बात सच है या नहीं है। जिन राजकीय उद्यानों में आज चौरानबे राजकीय उद्यान राज्य में बचे हैं, जहाँ कभी लाखों कुंटल टन फलों के ठेके होते थे, छोटी छोटी कलमें बनाई जाती थी, फल पौध बनाए जाते थे, माल्टे का उत्पादन होता था। आज वहां हमारा राज्य झाड़ी कटान के ठेके दे रहा है। यह हमारे राज्य की इस वक्त की वर्तमान स्थिति है और ये एक में नहीं, चौरानबे के चौरानबे राजकीय उद्यानों में स्थिति है। सबसे बड़ा दुर्भाग्य ये रहा कि इन्होंने जो लोग फील्ड में काम करते थे, जिनको वास्तव में जिनको पैसा ही पेमेंट ही पब्लिक पेमेंट उनको इसलिए मिल रही है, सरकार उनको तनख्वाह इसलिए दे रही है कि वो राज्य के मूल पे काम करें, उनको उन जगहों से उठाकर मीन्स चौबटिया जैसे निदेशालय से उसकी कम, उसकी जो मशीनरी थी उसको पूरा उठा के वहां केवल नाम है आज डायरेक्टरेट का, उसको सब उठा के देहरादून, जड़ी बूटी शोध संस्थान केंद्र चमोली गोपेश्वर में दिखाने के लिए उसको सबको उठा के रख दिया देहरादून, सहकारी विभाग एक जिले में था उसको उठा के रख दिया देहरादून। ये जो दुर्भाग्य है ये इस राज्य के मूल को डुबा ले गया। इसका एकमात्र सॉल्यूशन है विकेंद्रीकरण की नीति। हमें इस राज्य को विकेंद्रीकरण की ओर बढ़ाना होगा, जिसमें हर जिले में एक तो मुख्यालय आप खोलिए, कहीं पर उद्यान का खोलिए, कहीं पर सहकारिता का खोलिए, कहीं पर जड़ी बूटी का खोलिए। उन पहाड़ों का आखिर करना क्या है आप लोगों को? पहाड़ों को आपने खाली बंजर तो आपने किया है, कल्पनाओं से बाहर तो आप चले गए, विचार से बाहर तो आप चले गए। राज्य बनाने के इस मूल के पीछे धाद संस्था जो काम कर रही है वो सराहनीय है। कहा भी गया है ये धरती है जिसने इस धरती की एक मां का ममत्व जो समझ ले वो इस धरती के ममत्व को समझ लेगा। जिसने अपनी मां के नौ महीने में गर्भ रहने के गर्भ के अंदर रहते हुए अपनी मां की पीड़ा को अनुभव जिस बच्चे ने किया होगा, वो बच्चा इस धरती की पीड़ा को जरूर अनुभव करेगा और इस धरती के लिए काम करेगा। जो बच्चा ये कह देगा अरे हो गया जन्म मेरा, तो वो कभी इसके मूल को, इसकी वास्तविकता को कभी अनुभव नहीं कर सकता। क्योंकि जो धरा है जो हमें जन्म देती है, जिसका हम परिचय आज पहाड़ी बोल रहे हैं ना गर्व से, हमारा विस्तार होना चाहिए था, हम संकुचित क्यों होते जा रहे हैं, ये सोचने का विषय है। हमारा आज का बच्चा पहाड़ी कहने में क्यों झिझक रहा है? आप लोग सब पुराने लोग हो, इसलिए पहाड़ी कहते हुए नहीं झिझक रहे हो। नए बच्चे में पहाड़ी का विस्तारीकरण क्यों नहीं है? धाद संस्था के मंच से ज्यादा न बोलते हुए, क्योंकि आप लोगों ने कल्यो फ़ूड फेस्टिवल भी रखा है, भूख मुझे भी लगी है, रानीखेत से आया हूं। एक इसको नारी मान लें, धरती को नारी मान लें। यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता कहा गया है। जहां नारी पूजन होता है वहां देवता निवास करते हैं। अपनी इस धरा को पूजना शुरू कर दीजिए। मैं परसों एक रिपोर्ट पढ़ रहा था हिंदुस्तान की, तीन दिन पहले का अखबार है, उसमें यह लिखा है छप्पन प्रतिशत लोगों ने पहाड़ से अपने वोटर लिस्ट से नाम कटा दिया।
क्या दुर्भाग्य है मेरे राज्य का। क्यों आप देहरादून रहिए ना, देहरादून में क्या दिक्कत है, दिल्ली में रहो ना, हल्द्वानी में रहो ना, वोटर लिस्ट से क्यों नाम कटवा रहे हो पहाड़ से? क्यों आप पहाड़ को छोड़ते हुए जा रहे हो? एक समय ऐसा आएगा आपके पहाड़ों का कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं रह जाएगा। पहले अपना प्रतिनिधित्व करने वाला पहाड़ से लाइए, तब वो पहाड़ की बात करेगा। सदन से लेके सामाजिक मंच तक आपके पहाड़ की बात करने वाला व्यक्ति होना चाहिए। जब आप लोग रहोगे ही नहीं पहाड़ों में, जब पहाड़ सीमित हो जाएंगे जनसंख्या के आधार पर 2026 में मैं आपको बता दूं सीमांकन होने वाला है इस राज्य के अंदर, और जब इस सीमांकन का आधार जनसंख्या होगा तो केवल तीन तराई जिले इसका आधार रह जाएंगे, देहरादून, हरिद्वार और उधम सिंह नगर। क्या इन लोगों के लिए, क्या तीन जिलों के लिए राज्य बनाया था? क्या तीन जिलों के मूल के लिए राज्य बनाया गया था? मेरा सबसे निवेदन है दोबारा से, फिर अगले साल, ये हर साल होता है, कम से कम अपने परिवार में छह लोग, पांच लोग, सात लोग हैं, चार बच्चों के नाम तो कम से कम पहाड़ के अपने जिलों में, गांवों में लिखाइए जो मतदान करेंगे, ताकि सीमांकन के वक्त आपके गांव से, आपके घरों से जो प्रतिनिधित्व करते हैं उन लोगों की संख्या में किसी भी प्रकार की कमी ना हो सके। जो सरकारें चाह रही हैं, जिस दोहन की ओर ये बढ़ना चाह रही हैं, वो दोहन ना हो सके। नहीं तो ये दायरे और सिमटते जाएंगे, इन दायरों से कोई नहीं बच पाएगा। एक बार सभी लोग मेरे साथ, भारत माता की, भारत माता की जय, उत्तराखंड जय धाद। नमस्कार।